सिर्फ लड़कियों के लिए है, लड़कों का सच। आज मैं आपको लड़कों के बारे में कुछ ऐसी बातें बताने वाली हूँ, कुछ ऐसी चीज़ें समझाने वाली हूँ जो आपके लिए, आपकी लाइफ के लिए आगे बढ़ने में हेल्प करेगा, आपकी बहुत ज़्यादा मदद करेगा। क्योंकि कई बार हम कई चीज़ों को मिसजज कर लेते हैं और कई बार हम किसी की अच्छाइयों को और किसी के लुक को देख के कुछ ऐसा जज कर लेते हैं जो बाद में चल के हमें प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो ये वीडियो होने वाली है लड़कियों के लिए, तो लड़कियां अंत तक जरूर देखें। और अगर आप लड़के हो और इस वीडियो में आ गए हो तो आप भी इस वीडियो को अंत तक देखें, क्योंकि आप भी उससे बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हैं। तो वीडियो कंटिन्यू रहेगा, लेकिन उससे पहले आप सभी लोगों की माइंड की कसरत के लिए एक सवाल। मैं अहमदाबाद जा रहा हूँ, मैं एक आदमी से मिला जिसके पांच लड़के हैं, हर लड़के के पास सात बोरे हैं, हर बोरे में सात बिल्लियां हैं, हर बिल्ली के सात बच्चे हैं, तो कुल मिलाकर कितने लोग अहमदाबाद जा रहे हैं? सही जवाब देने वालों के नाम मैं हर संडे सुबह आठ बजे फेसबुक पेज और यूट्यूब पर लाइव अनाउंस करती हूँ, तो लाइव जुड़ना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आपके रिलेशनशिप में ज़्यादा प्रॉब्लम है और आप मुझसे सलाह लेना चाहते हैं तो आप मेरी कॉल बुक कर सकते हैं। कॉल बुक करने के लिए इंस्टाग्राम या फेसबुक मैसेंजर पे डीएम करें। इसके साथ ही मैं शाम को आठ बजे मंडे, वेडनेसडे और सैटरडे फेसबुक पेज पर लाइव आती हूँ, तो आप मुझसे लाइव जुड़कर भी अपनी समस्या का समाधान लाइव पा सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पे फेसबुक आईडी शो हो रही होगी, उसे फॉलो जरूर करें। तो चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं और आज का वीडियो शुरू करते हैं। नंबर वन, कई बार कुछ लड़के ऐसे होते हैं जो बचपन से ही बहुत शर्मीले होते हैं, लड़कियों से ज़्यादा बातचीत नहीं करते हैं, लेकिन जब वो लड़के आगे चल के रिलेशनशिप में आते हैं तो जब वो लड़कियों से बात करते हैं तो उनसे खुल के बात नहीं कर पाते या उनसे नज़रें मिला के बात नहीं कर पाते। कई बार वो नज़रें नीची करके बात करते हैं। इस चीज़ को देख के लड़कियां जज कर लेती हैं कि वो उनकी नज़रों में नहीं, उनकी चेस्ट को देख के बात कर रहे हैं, मतलब कि उनको ऐसा महसूस होता है कि ये गलत कैरेक्टर का व्यक्ति है। तो मैं लड़कियों से यही कहना चाहूँगी कि आप किसी को भी सिर्फ बाहरी तौर पे देख के जज मत करें, उसके बेसिक नेचर को समझने की कोशिश करें। जब आप उससे अच्छे से बात करेंगे, उसको समझेंगे तो शायद ये आप जान पाएंगे। तो किसी को पहली नज़र में और कुछ हरकतों को देख के जज ना करें, इससे आप प्रॉब्लम में फंस सकती हैं। नंबर टू, आजकल हर इंसान रिलेशनशिप में आ रहा है, जिसको रिलेशनशिप का ए भी नहीं पता है वो भी रिलेशनशिप में आ जाते हैं। तो आपको कैसे पता चलेगा कि कौन आपसे सच्चा प्यार करता है और कौन आपका सिर्फ यूज करने के लिए आया है, कौन आपको सिर्फ टाइम पास के लिए इस्तेमाल कर रहा है। इसके लिए आपको कुछ टिप्स यहाँ पे मैं दे रही हूँ, उसे ध्यान से फॉलो करें। अगर कोई व्यक्ति आपसे इमोशनली कनेक्ट नहीं हो रहा है, हमेशा वो फिजिकली बातें करता है, आपसे हमेशा न्यूड फोटो मांगना या न्यूड वीडियो मांगना या जो भी ऐसी चीज़ें होती है जो कि फिजिकल एक्टिविटी पे उसका ज़्यादा फोकस रहता है, सेक्सुअल चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान देता है वो, तो समझ जाइए कि उसको बॉडी लस्ट है। लेकिन जो व्यक्ति आपसे इमोशनली कनेक्ट होता है, जो आपका ध्यान रखता है, जिससे आप बात करने में कंफर्टेबल होते हैं, जो आपसे किसी भी चीज़ के लिए जिद नहीं करता, हमेशा आपकी मर्जी पूछता है, तो समझ जाइए वो व्यक्ति आपके साथ सीरियस है। नंबर थ्री, कई लोग आपकी रिस्पेक्ट करते हैं, आपकी इज्जत करते हैं, आपकी केयर करते हैं। जब कभी आप कहीं गाड़ी वगैरह से जा रहे होते हैं तो आपका गेट वगैरह खोलना, इस तरह से आपकी केयर करते हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप गलतफहमी का शिकार हो जाएं। कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि कहीं लड़का मेरे पीछे तो नहीं पड़ा है, कहीं मुझे पटाने की कोशिश तो नहीं कर रहा है। तो ये चीज़ें समझने के लिए आपको उसके बेसिक नेचर को समझना होगा। कभी-कभी कुछ लड़के ऐसे होते हैं जो सबकी केयर करना जानते हैं, उन्हें ऐसा फ़र्क नहीं पड़ता कि आप लड़की हैं या लड़का है या कोई और उनके साथ है। वो इसलिए आपकी केयर नहीं करते कि वो आपको पटाना चाहते हैं, वो उनका बेसिक नेचर होता है, वो अपने नेचर से मजबूर होते हैं और इसके चलते वो आपकी केयर करते हैं। तो थोड़ा उन्हें समझने की कोशिश करें, कोई भी चीज़ें सिर्फ देखने मात्र से जज ना करें। नंबर फोर, अगर तुम्हारी शादी किसी भी कितने भी अमीर लड़के से हो गई है, वो व्यक्ति कितना भी अच्छा क्यों ना हो, लेकिन हमेशा एक चीज़ याद रखो, सेल्फ इंडिपेंडेंट होना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। क्योंकि किसका नेचर कैसा है ये हमें नहीं पता, कौन व्यक्ति कैसा है ये भी नहीं पता। भले वो बहुत अमीर है, भले वो आपको सारे सुख दे रहा है, लेकिन जिसके पास पावर होता है वो उसका इस्तेमाल ज़रूर करता है, वो आपको दबा भी सकता है और आपसे अपनी बात मनवा भी सकता है। लेकिन अगर आप सेल्फ इंडिपेंडेंट है तो उसे भी लगेगा कि यहाँ पे सुझाव तो दिया जा सकता है लेकिन प्रेशराइज्ड नहीं किया जा सकता है, दबाव नहीं बनाया जा सकता है। और इसके बाद अगर मान लीजिए शादी तो हो गई है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हमेशा आपका पार्टनर आपके साथ रहे। कभी-कभी कुछ ऐसी परेशानियां आ जाती हैं जहाँ पे आपको अपने आप को संभालना पड़ता है, लेकिन अगर आप सेल्फ इंडिपेंडेंट नहीं हैं तो उस वक्त आप परेशान हो जाते हैं, अपनी ज़िंदगी को आप संभाल नहीं पाते हैं और बहुत से लोग तो टूट जाते हैं। इसके साथ ही कभी-कभी ऐसा होता है कि आपकी लाइफ में ऐसा व्यक्ति आ जाता है जो व्यक्ति आपको मारता है, गाली देता है, परेशान करता है या सिर्फ आपको सेक्सुअल एक्टिविटी के लिए यूज करता है, इमोशनल आपसे कोई कनेक्टिविटी नहीं होती, आप उसके साथ नहीं रहना चाहते, लेकिन सिर्फ आप आर्थिक रूप से मजबूत ना होने के कारण आपको उसके साथ रहना पड़ता है, उसके अत्याचार सहना पड़ता है। तो जब आप सेल्फ इंडिपेंडेंट होंगे तो आप अपने खर्चे खुद उठा पाएंगे और आपको किसी के आगे भी झुकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप अपने अधिकारों के लिए लड़ पाएंगे। तो इसलिए महिलाओं को सेल्फ इंडिपेंडेंट होना बहुत ज़रूरी है, चाहे परिस्थितियां स्थितियां कैसी भी हो। अगर अच्छा है तो बहुत अच्छी बात है, अगर बुरा भी है तो भी आप उस स्थिति में अपने आप को मैनेज कर पाएंगी। नंबर फाइव, आप किसी लड़के के कपड़े, लुक या स्मार्टनेस या उसके पैसे को देख के कभी भी जज मत करना, क्योंकि कुछ अमीर लोग होते हैं जो व्यवहार से बहुत ही बुरे होते हैं और कुछ लोग जो देखने में बहुत ही सिंपल और साधारण होते हैं वो जीवन में बहुत अच्छे होते हैं। तो उससे बात करो, उससे मिलो जुलो, उसको जानो, उसके बाद ही आप डिसाइड करो कि उसके साथ आपको आगे बढ़ना है या नहीं बढ़ना है। नंबर सिक्स, एक चीज़ और है कि आप किसी की पर्सनालिटी, किसी के लुक, किसी के मोटापे को देख के, किसी की अच्छी पर्सनालिटी, ग्रोइंग पर्सनालिटी को देख के आप जज नहीं कर सकते कि वो व्यक्ति आपके लिए सही है या नहीं है। आप उससे बात करो, आपको लगता है कि उसकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी है, क्या आप उसके साथ बात करने में कंफर्टेबल हो, क्या उसका नेचर केयरफुली है, ये सारी चीज़ें आप जब पता कर लोगे तो उस इंसान के साथ जब आगे बढ़ोगे तो आपको लाइफ में कभी भी इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी जो सिर्फ एक नज़र में देख के लोग जज कर लेते हैं। नंबर सेवन, अगर कोई लड़का रोता है, इमोशनल होता है, तो उसे देख के ये जज मत करो कि वो लड़कियों की तरह रो रहा है, वो कमज़ोर होगा। कभी-कभी लड़के बहुत पावरफुल होते हैं, लेकिन अपने इमोशन को व्यक्त करने का उनका ये तरीका होता है। तो सिर्फ ये देख के कि वो रो रहा है, इमोशनली है, तो वो कमज़ोर है, ऐसा नहीं होता है। लेकिन मैं ये भी नहीं कहती हूँ कि हर रोने वाले व्यक्ति को आप ताकतवर समझो, लेकिन जब आप उससे मिलोगे, बात करोगे, उसे जानोगे, तब आप उसके बारे में समझ पाओगे। सिर्फ उसका ऊपरी व्यवहार देख के कि वो रो रहा है, इमोशनल हो रहा है, उसके बारे में जज ना करें। नंबर एट, लड़कों की बातों के पीछे मत भागो। कभी-कभी कई लड़की ऐसा कहती है कि लड़का जो सामने वाला है वो बहुत वादे करता है, वो मेरे लिए ये करेगा, वो करेगा, मुझसे शादी करेगा, मुझे घुमाने ले जाएगा, मेरे लिए सब कुछ करने के लिए तैयार है, वो अपनी ज़िंदगी का हर चीज़ मेरे लिए करने के लिए तैयार है। तो देखो, किसी के वादे पे इतना ज़्यादा मत फिदा हो जाना, क्योंकि जो लोग ज़्यादा वादे करते हैं, जिन लोगों के वादे बहुत ज़्यादा होते हैं, उनके एक्शन उतने नहीं होते, उनके एफर्ट उतने नहीं होते, वो सिर्फ वादे करते हैं, वादे किए ही जाते हैं तोड़ने के लिए। एक टाइम आने के बाद, एक सिचुएशन आने के बाद वो अपने वादे से मुकर जाते हैं। तो आप हमेशा ये ध्यान रखो कि जो बात बोल रहा है क्या उसका एक्शन भी वैसा ही है। तो हमेशा एक्शन पे फोकस करो, वादे पे नहीं। लेकिन जो सिर्फ वादे करता है ना, कभी भी एक्शन में आपका साथ नहीं देगा। तो हमेशा इंसान के एक्शन को देखो, एक्शन को देखो कि उसका काम क्या है। जो व्यक्ति काम करता है ना, जो व्यक्ति हर चीज एक्शन में दिखाता है, उसे वादे करने की जरूरत नहीं पड़ती है। कभी भी आपसे बहुत बड़े-बड़े वादे नहीं करता, वो करके दिखाता है। तो यहाँ पे जो मैंने आठ चीजें आपको बताई हैं, उम्मीद करती हूँ कि इन सभी चीज़ों को अगर आप गौर करोगे तो अपने जीवन में एक ऐसे व्यक्ति का चुनाव कर पाओगे जो आपकी लाइफ को बेहतर बनाएगा, ना कि बदतर बनाएगा। कई बार लड़कियां ऐसे लड़कों के चक्कर में फंस जाती हैं जिनके वजह से उनकी ज़िंदगी पूरी बर्बाद हो जाती है। कई ऐसे केसेस आते हैं जहाँ पे आत्महत्या, जहाँ पे प्रेगनेंसी, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हो जाती है जिसको फिर संभालना मुश्किल हो जाता है। अगर आप अपने जीवन को बेहतर और ऊंचाइयों तक ले जाना चाहते हो तो इन सब चीज़ों पर गौर जरूर करें। वीडियो कैसा लगा और आपको कितनी चीज़ें सही तरीके से समझ में आई, कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अगर वाकई में अच्छा लगा हो तो एक लाइक तो बनता है और अपने दोस्तों और जरूरतमंद लोगों के साथ इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। आपका एक शेयर किसी की लाइफ बदल सकता है। रोजाना अगर आप हमारे चैनल पे ऐसे ही वीडियो देखते रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि जब भी कोई वीडियो मैं अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले, आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। वीडियो अगर आप facebook पेज पे देख रहे हो तो पेज को फॉलो करें, स्टार देके हमें सपोर्ट जरूर करें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ नेक्स्ट टाइम। तब तक आप सभी लोगों को वीडियो अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।